Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बिना लहसुन, प्याज, टमाटर का इस्तेमाल किए fulgobhi aur bhutte की एकदम नए तरीके की रेसिपी। यकीन मानिए, आप किसी को भी इस रेसिपी को एक बार बना के खिला देते हैं तो सभी उंगलियां चाटने पे मजबूर हो जाएंगे। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए आप ले लीजिए एक भुट्टा। पहले हम इसका छिलका उतारेंगे और उसके बाद जो है इसे हमें छोटे-छोटे टुकड़े में तोड़ लेना है। तो जितना आप तोड़ सकते हो एक बार में उतने टुकड़े में तोड़ लीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पर इसे तीन टुकड़े में तोड़ लेती हूँ, अब इससे ज़्यादा छोटा टुकड़ा नहीं होगा। उसके बाद लिया है मैंने यहाँ पर एक fulgobhi. तो हमें जो है सही की fulgobhi लेना है। एक बार चेक कर लीजिएगा कि fulgobhi में कहीं कीड़े तो नहीं हैं। उसके बाद जो है हमें इसे बॉईल करना है। तो पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। मैंने यहाँ पर ये एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखा है और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। जैसे ही पानी से हल्का उबाल आने लगे पहले fulgobhi डाल दीजिएगा। साथ में हम डाल देंगे भुट्टा। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसे जो है हाई फ्लेम पे छः सात मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे, जब तक कि फिफ्टी परसेंट पक ना जाए। जैसे ही आप देखें कि पानी का कलर चेंज हो गया है और fulgobhi और भुट्टा जो है पक चुका है, फिर हमें गैस का फ्लेम ऑफ करना है और इसे पानी से बाहर निकाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो आप फैन के नीचे रखिएगा ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। इस तरीके से आप fulgobhi को बॉईल कर लेते हैं तो इस रेसिपी को बनाने में आसानी होती है। और बारिश के मौसम की जो fulgobhi होती है ना, इसमें बैक्टीरिया और कीड़े ज़्यादा होने की संभावना होती है, तो आप बॉईल कर लेते हैं तो वो भी नष्ट हो जाते हैं। तो हमें यहाँ पर देखिए इस तरीके से fulgobhi जो है तोड़ लेना है। जो बीज का डंठल बचेगा इसे हम जो है नाइफ से कट कर लेंगे ताकि टुकड़ा छोटा हो जाए। उसके बाद हमें भुट्टे का दाना निकाल लेना है। तो अंगूठे से प्रेस करते हुए बहुत ही आराम से आप भुट्टे का दाना निकाल सकते हैं। जैसे मैं निकाल रही हूँ ऐसे ही आप भी निकाल के तैयार कर लीजिए। इसे निकालने में बिल्कुल भी जो है प्रॉब्लम नहीं होती है। ये देखिए बहुत ही आराम से निकल जाएगा। तो इस तरीके से हमें इस रेसिपी को बनाने के लिए तैयारी करनी है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक छोटी सी कटोरी और इसमें हम निकालेंगे कुछ मसाले। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये एक चम्मच भर करके धनिया पाउडर लिया है। साथ में हम ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। साथ में लिया है मैंने आधा चम्मच साहूजी गरम मसाला। आप कोई भी मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने कस्तूरी मेथी ऐड किया है एक चम्मच और पानी डाल के हम मसाले को मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद इसे हम पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे सेट होने के लिए। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर कुछ खड़े मसाले, जैसे कि एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, चार पांच लौंग के दाने लिया है मैंने। और उसके बाद दालचीनी लिया है, चक्रफूल लिया, एक लाल मिर्ची लेंगे सूखी और हम छः सात काली मिर्च के दाने और थोड़ा सा पत्थर का फूल लेंगे। ये सारे खड़े मसाले जो है हमें लेना है। उसके बाद आधा चम्मच यहाँ पर साबुत जीरा ऐड किया है मैंने।
दो तेज पत्ता तोड़ करके इस्तेमाल किया है और अब हमें इसे जो है एक ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर देना है। इसी के साथ एक टुकड़ा अदरक ऐड करेंगे छिलका उतार के और यहाँ पे लिया है मैंने दो चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल का इस्तेमाल करने से जो है इस रेसिपी की जो ग्रेवी बनेगी वो बहुत ही गाढ़ी बनती है। तो ग्रेवी को गाढ़ी करने के लिए मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। उसके बाद जो है छः सात तो यहाँ पर मैंने काजू के पीस ऐड किया है, जिससे कि बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। साथ में हम ऐड करेंगे हरी धनिया और थोड़ा सा पानी डाल करके ग्राइंड कर लेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया एकदम गाढ़ा जो है पेस्ट तैयार हो जाएगा। तो सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम गैस की तरफ चलेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस पे एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा है और एक चम्मच भर करके रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। उसके बाद आधा चम्मच जीरा डाल दीजिएगा, दो तेज़ पत्ता, दो पिंच हींग ऐड किया है मैंने और यहाँ पर हम मसाला डाल करके मिक्स कर देंगे। तो गैस का फ्लेम लो रखिएगा ताकि मसाला जले नहीं। मिक्स करते हुए दो मिनट तक पकाएंगे। जैसे ही आप देखें कि ऑयल अलग-अलग दिखने लगा है, कलर यहाँ पर डार्क हो गया है, फिर इसमें हम ऐड कर देंगे पेस्ट। पेस्ट ऐड करने के बाद हमें वापस फिर से इसे जो है मिक्स करना है और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। ढक करके हमें इसे जो है चार पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देना है। तो बीच-बीच में आप ज़रूर मसाले को मिक्स करिएगा ताकि मसाला जले नहीं। पाँच मिनट के बाद मैंने कैप उठाया है और मसाले को हम मिक्स कर देंगे। तो मसाला जो है ना थोड़ा-थोड़ा कढ़ाई में नीचे चिपकने लगा है, अच्छे से इसे हम मिक्स कर देते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे fulgobhi aur bhutte का दाना। इसी के साथ इसमें हम ऐड कर देंगे स्वादानुसार नमक। मिक्स करते हुए हमें इसे चार पाँच मिनट तक फिर से पकाना है। तो ढकेंगे नहीं, ऐसे ही मिक्स करते हुए बीच-बीच में इसे हम पका लेंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि हल्का सा कलर चेंज होता हुआ आपको दिखाई देगा। फिर आप इसमें डाल दीजिएगा ग्रेवी के लिए पानी। तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी की क्वांटिटी आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे सभी चीज़ जो है फिफ्टी परसेंट पका है तो पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मिक्स करने के बाद कैप लगा करके जो है इसे हम फिर से छः सात मिनट तक छोड़ देते हैं जब तक कि सब्जी पक ना जाए। जैसे ही आप देखें कि बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है और सब्जी अच्छे से पक चुकी है, इसे एक बार आप मिक्स कर दीजिएगा। उसके बाद इसे हम गर्मा-गर्म रोटी, चावल, पराठा, पूड़ी किसी के भी साथ सर्व करेंगे। खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप अपने घर पे इस तरीके से जो है एक बार सब्जी बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी ही रेसिपी मिलती रहे। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.